मैं हूँ शोबा नंदन सभी वीवर्स और सस्क्राइबर को मेरी नमस्ते और आज की हमारी रेसिपी है कुट्टू के आटे की पूरी कुट्टू के आटे की पकोड़े बनाने के लिए दो मेडियम साइज के आलू को उपालने के बाद कद्दू कस कर लेते हैं आलू को कद्दू कस कर लेने के बाद एक कप कुट्टू का आटर डाल देते हैं टेस्ट के अनुसार नमक डाल देते हैं टेस्ट के अनुसार काली मिर्च का पॉर्टर डाल देते हैं अगर आप पूरी में हरी मिर्च पेष्ट का यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं चौप मिर्च का यूज ना करें क्योंकि चौप मिर्च का यूज करने से पूरियां फट सकते हैं सभी इग्रेडेंट्स को हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं सभी इग्रिडिंट्स के मिक्स हो जाने के बाद चेक कर लेते हैं आटे से इस तरह से मूठी बनाये तो ये मूठी बन जाये इतनी मात्र में आलू आटे के अंदर होना चाहिए अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते वे आटा गुंद कर तयार कर लेते हैं आटे में पानी एक साथ ज्यादा ना डालें, ज्यादा पानी डालने से आटा पतला हो सकता है, इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी लेते वे आटा गुंद कर तयार कर लें पूरी बनाने के लिए आठा गुनकर तयार है, आठे को हमें न तो ज्यादा टाइट रखना है और नहीं ज्यादा पतला रखना है, हमें मीडियम आठा गुनकर तयार करना है पूरी को तनने के लिए घी या तेल जो भी आप वर्थ में खाते हो डाल का गरम कर लेजिए पूरी को शेफ देने के लिए देसे घी लगा कर हातों को चिकना कर लेते हैं हातों को चिकना करने के बाद नीम्बो के अकार का आठा लेकर गोल-गोल घुमाते वे इसकी लोई बना कर तयार कर लेते हैं लोई को गोल-गोल घुमाते वे हतेली से या फिर उंगलियों से थपता पाते वे पूरी की शेप दे देते हैं हलके हलके हातों से थपता पाते वे पूरी को शेप देने के बाद पूरी के फटे वे किनारों को भी हातों से ठीक कर लेते हैं पूरी को शेप देने के बाद पूरी को तल लेते हैं पूरी को तलने के लिए तेल का टंप्रेचर मीडियम रखे ज्यादा तेज टंप्रेचर होने से पूरियां जल सकती है रेसिपी पसंद आने पर रेसिपी को लाइक, चैनल को सस्क्राइब करने के साथ साथ फ्रेंड और फैमिली मेंबर के शाथ शेर कीजिए रेसिपी से रेलेटिड कोई कोशन हो तो कॉमेट जरूर करें पूरी के एक साइट से गोल्डन ब्राउन कलर आ जाने के बाद पूरी को पलट कर दूसरी साइट से भी गोल्डन ब्राउन हो जाने तक तल लेते हैं पूरी के दोनों तरफ से golden brown हो जाने के बाद पूरी को निकाल कर plate में रख लेते हैं पूरी को plate में रखने के बाद वर्थ वाली सब्जी या वर्थ वाले रायते के साथ सर्फ कर लेते हैं अब बात करते हैं कुछ tips और tricks की अगर आप measurement cup का यूज नहीं कर रहे हैं अंदाजे से आटे को ले रहें तो आलू और आटे की मात्रा मुठी में बंद करके चेक कर सकते हैं पूरी बनाने के लिए आटे को ना तो जादा सक्त रखें ना ही जादा सोफ्ट रखें मीडियम आटा गुन कर तयार करें पूरी को शेप देने के लिए हातों को चिकना करने के बाद हातों से थपाते वे पूरी को बना कर तयार कर लें अगर आप चकला बेलन से पूरी को बेलना चाहते हैं तो बेल सकते हैं लेकिन चकला बेलन से बेलने से पूरी की परफेक्ट शेप नहीं आएगी कहीं से मोटी कहीं से पतली रहेगी और उसके किनारे भी ज्यादा फटे वे रहेंगे इसलिए मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगे कि पूरी को बेलने के लिए चकला बेलन का यूज ना करें पूरी को हातों और हतेली की मदद से थफफाते वे ही शेप दे दें आठा गुनने के बाद आठे की तुरंत पूरियां बना कर तयार कर लें आठे को कुछ देर रखने से आठा पतला हो जाएगा पूरियों को तलने के लिए तेल का टमप्रेचर मेडियम रखें तेल के टमप्रेचर को ज्यादा हाई या ज्यादा लो पे ना रखें तेल के temperature को high पे रखने से पूरियां जल जाएगी और तेल के temperature को low पे रखने से पूरियां तेल एक्जॉब कर लेंगी